आज ही doubtnet app download करें doubtnet पर होगा अब आपके सभी maths, chemistry, physics और biology doubts का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत video solution पाओ download now देखो यो questioner में क्या क्या दिया है 5.325 gram sample of methyl benzoate a compound used in manufacture of perfume contain 3.758 gram carbon 0.316 gram hydrogen and 0.121 gram oxygen what is the empirical formula empirical formula पूछा गया हमसे of compound इसी compound का empirical formula कितना हुआ यह पूछा गया है और हमें क्या दिया गया if molecular weight of methyl benzoate is 136.0 calculate the molecular formula empirical formula पे निकालना है और molecular formula पे निकालना है तो देखो कैसे करेंगे यह question सबसे पहले हम लोग लिख देते हैं table type का बनाएंगे इसमें ताकि हम लोग को convenient रहे यहां हम लोग लिखेंगे element यहां हम लोग लिखेंगे उसका mole ratio और last में हम लोग लिखेंगे उसका simplest mole ratio जैसे हम लोग करते हैं normally empirical formula की questions ऐसे ही हम लोग deal करते हैं simple mole ratio लाश में लिख दिया हमने अब देखो आप क्या करेंगे पहला हम लोग element ले रहते हैं carbon carbon में कितना है हमारा 3.758 total कितना है 5.325 into 100 यह आप सौल करोगे आपका आएगा 70.57 similarly अगर आप hydrogen के लोगे hydrogen का कितना मास दिया गया है 0.316 into 100 divided by 5.325 यह आपका आजाएगा यह आपका कितना आएगा आप सौल करोगे तो यह आपका 5.93 के आसपास answer आएगा last कौन से बचोगे oxygen oxygen के कितना दिया गया है 1.251 gram into 100 divided by 5.325 total equal to 23.50 ठीक है यह percentage आगया अब आपका यह percentage है यह एक और टेबल आएगी यह percentage हैं सारे यह percentage यह percentage और यह percentage अब mole ratio मैं किदर लिख देता हूँ ठीक है ना mole ratio मैं इसमें लिख देता हूँ कोई problem नहीं है एक table कम बना लिए हमने कोई लिखत नहीं है mole ratio यहाँ पर लिख देंगे mole ratio कितना जाएगा इसका 70.57 divided by उसका molecular weight carbon का molecular weight 12 यह आप solve करोगे तो आपका आएगा 5.88 ठीक है दूसरे पार्ट में कितना हो जाएगा 5.93 divided by hydrogen का atomic weight 1 यह तो भ़ई है जाएगा 5.93 और लास्ट में आपका जाएगा 1. sorry 23.50 divided by oxygen का atomic weight कितना होता है 16 atomic weight दिखना है भाई molecular weight देना कोई जाके तो आपका जाएगा 1.47 अब देख़ो simple mole ratio में आप लोग क्या करेंगे 5.88 divided by यहाँ पे सबसे चोटे के लुक काउं से लिख रही आपको 1.47 है इससे डिवाइट कर दो भाई 1.47 कितना आजाएगा 4 approximately 4 आएगा इदर क्या करेंगे 5.93 divided by 1.47 यह भी आपका approximately 4 आएगा और लास्ट में आप क्या करोगे 1.47 divided by 1.47 यह आपका आएगा 1 अब देखो तो इसका empirical formula लोग को मिल गया empirical formula कितना आजाएगा empirical formula इसका आजाएगा देखो C के साथ कितने है 4 C के साथ कितने है यह C है C के साथ है 4 C 4 hydrogen के साथ कितने है hydrogen 4 तो h 4 और oxygen के साथ कितने हैं 1 है सिर्फ तो सिर्फ single o यह आ गया आपका empirical formula अब आपको यह निकालना है weight weight भी निकाल देते हैं अपने weight of empirical formula weight of empirical formula कैसे निकालेंगे weight of empirical formula 12 into 4 carbon atomic weight into 4 plus 4 into 1 plus 16 into 1 यह आप salt करोगे तो यह आपका हैगा 68 अब देखो आप क्या करेंगे n factor निकालते हैं लोग क्योंकि हम लोग को molecular formula चाहिए तो n factor निकालेंगे n factor क्या होता है हमारा n factor होता है हमारा molecular weight upon molecular weight upon empirical formula weight molecular weight upon empirical formula weight molecular weight methyl benzoy weight का आप निकाल होगे यह आता है 136 upon 68 यह आप यह exactly 2 times जाएगा तो n factor आपका आएगा 2 ठीक है n factor आपका 2 आगया मैं थोड़ा erase कर देता हूं उपर तक हम लोग को थोड़ी जगा मिल जाए लिखने के लिए इतने space में अपना काम हो जाएगा अब देखो n factor हमने निकाल लिया था तो हमने क्या h4 o और यह हमारा n factor कितना आया था n factor हमारा आया है 2 यहाँ पर 2 finally हम लिख सकते हैं कि हमारा molecular formula है c8 h8 o 2 यह आपका solution Classics to 12 से लेके NEED IIT जेही means और advance के level तक 10 million से जादा students का भरोसा आज जी डाउनलोड करे doubt net app या WhatsApp कीचे अपने doubts 8400-400 पर предлагा आये क्या जी है